हेले बच्चो तेकवा फिर से आज का वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है अज का इस वीडियो में हम लोग क्लास 10 का समाजिक बिज्ञान का वक्षिट नमबर 11 करने बाले हैं अज ऐसा की पता है का आपका समाजिक बिज्ञान से अभी भूगोल से वक्षिट आ आता है यानिकि जोग्रफी से तो आज हमें जोग्रफी में और उसमें से भी आप का एक दो दिन से क्रिसी से यानिक एगरी कल्चर से वक्षिट आ रहा था ता आज हमें पढ़ना नगदी फशल एवं आवाश्यक जलवाई यानिक जो नगदी फशल क्या होता उसके बारे म यानिकि से हमें तोड़ा लाब हो सके तो आप देखो कुछ दे रखा नगदी फशल के बारे में और उधर आवाश्यक जलवाई जैसे चाए तो चाए की जाड़ियां को शाल भर गरम और नम पाले की मुक्त जलवाई की आवाश्यकता होती यानिकि वहापे पाले बरे नही हो जादा होती है वहापे होता है रूई की बात करते साल भर गरम और नम पाले की मुक्त जलवाई चाहिए यहां भी पाले बरे नहीं पढ़ना चाहिए ठंड़ा जादा ठीक है उसके बाद धकन के पठार की काले मिटी के कपास की अच्छी तरह से विक्सित होता है और इसक आप मान हलकी वर्षा यह सिचाई यह दोसों दस धंड मुक्त दिन और तेज धूप के आवाज सकता होती है ठंड मुक्त दिन यानि के दोसों दस दिन तक कम से कम पूरा ठंड मुक्त दिन होना चाहिए ठंडा वेरा नहीं होना चाहिए और तेज धूप के आवाज सकता होत या उसन कटी बंदिये और उपोश कटी बंदिये फशल है या 21 डिगरी सिल्सियस से 17 डिगरी के ताप पान और 75 से 100 सेंटिमेटर के बीच में बारिस वार्षिक वर्सा के साथ गरम और आदरा जलबाई में अच्छी तरह से बढ़ती है उसन कटी बंदिये और उपन पोश बंदियों के छेतर पे भी उगाया जाता है 200 सेंटिमेटर से अधीक वर्सा के साथ इसके लिए नम और आदर जलबाई की आवसकता होती है और तापमान 25 डिगरी सेल्सियस के उपर से भी ठीक है बच्चो तो यहां से असानित सा तीन सा कोशन है तो सबसे पहला जो कोशन था बच्चो उस नगदी फसल का नाम बताईए जिसे वर्स वर उच वर्सा की आवसकता पड़ती है तो सबसे ज़्यादा उच वर्सा की आवसकता की से पड़ती है आप फिर देख रहे हैंगे 200 संटीमेटर याने की रबड़ तो पहला कैंसर आप लोग क्या लिख लेना बच्चो रबड़ रबड़ क्या लिख होगे रबड़ ठीक है लिख लोगे आई होप की समझ में आग पेंडर लाइन हम कर देते हैं आप लोग लिख लेना पहले में लिख लेना रबड़ की दूसरे में लिख लेना ये का लिमिटी ठीक है तिसरे का जो अंसात है बच्चो अभी हम लिख भी रखे तिसरे के लिए कि रबड़ की खेती के लिए भारत के किस राज की जलबाई उपियक्त है और आज साच्छत दर्ग के लिए भी जाना जाता है तो केरला क्या होगा बच्चो केरला में यहां से आप लोग केरला ठीक है केरला का सबसे ज़्यादा एक इलिट्रेशी रेट है उसी के लिए जाना जाता है और रबड की खेती उहां पर सबसे ज्यादा मात्रा में होती है ठीक है तो आई होब कि यह तीनों का अंसर आपको समझ में आ गया है फूर्थ का जो अंसर अभी नीचे हम करके बता भी रखे आपको बताएंगे कि चाय की फ अंसर आपको बता रखे देखो चौता का भी अंसर इसी तरह से होगा कि चाय की फसल उत्तर पूर्व के पहाड़े छेत्रों में उगाए जाती है जबकि उत्तर भारत के पहाड़े छेत्रों में उगाए जाती है जबकि उत्तर भारत के पहाड़े छेत्रों में नहीं क्यों की चाय की जाड़ियां को साल भर गरम और नम पाले से मुक्त जलबाई की अवा सकता होती है लेकिन आप लोगों ही देखेंगो तुत्तर भारत में भूजादा ठंडा रहता है इसलिए वहाँ पे नहीं हो सकता है ठीक है तो उम्मीद करते हैं बहुत ही बिहेचता और असान साच का वक्षिट था जो आप लोग समझ भी गया होगा और अच्छे से किया भी होगा ठीक है बच्चो तब फिर मिलते है अगली क्लास में जब तक आप लोग इस तरह से घर पे अरान सबढ़ते रहे है धन्यवाद